New metro city Gujar Khan में अभी डेवलपमेंट की सूरत हाल क्या है, आज की डेट यानी कि सेवनटीन्थ ऑफ मई 2023। अगर आप विज़िट करते हैं new metro city Gujar Khan तो आपको दो गेट्स मिलते हैं। गेट नंबर वन पे अगर आप एक्सेस लेते हैं तो आपको 150 फीट का रोड मिलता है जो डायरेक्टली जाके ट्रफलगर स्क्वायर से अटैच होता है, कनेक्ट होता है। और उसके ट्रफलगर स्क्वायर के सराउंडिंग में जो चार साइड्स हैं, एक तरफ ग्रैंड जामिया मॉस्क, एक तरफ उनका हेड ऑफिस, एक तरफ आपकी कमर्शियल प्रॉपर्टीज़ और चौथी तरफ रूट्स बन रहा है। जो दूसरा गेट है, गेट के साथ अब क्या डेवलपमेंट हो रही है, इसके साथ साथ कौन सी प्रॉपर्टीज़ होंगी, यानी कि किस साइज़ के कमर्शियल होंगे, किस साइज़ के रेजिडेंशियल होंगे और ये गेट जो कब तक कंप्लीट हो जाएगा और आज की डेट में करंट स्टेटस ऑफ डेवलपमेंट इस गेट का क्या है। New metro city Gujar Khan जब से लॉन्च हुआ है तो सबसे पहले इन्होंने छः माह के अंदर अंदर जो पहला ब्लॉक था, तकरीबन जहाँ पे चार से पाँच हज़ार के आसपास प्लॉट्स थे रेजिडेंशियल प्लॉट्स, उस प्लॉट को, उस ब्लॉक को मुकम्मल डिलीवर कर दिया है। और इस वक्त उस ब्लॉक के अलावा आगे जो ए साउथ ब्लॉक है, बी ब्लॉक है, उसको बैलेट कर दिया गया है। इनफैक्ट जो बी ब्लॉक का मैप है वो भी कल रिलीज़ हो जाएगा। ए साउथ ब्लॉक का ऑलरेडी मैप रिलीज़ हो चुका है। मैं आगे जाकर जो वीडियो में आपको मैप से डिटेल एक्सप्लेन करूँगा तो उसकी मैं साथ वीडियो अटैच कर दूँगा ताकि आपको क्लियर अंडरस्टैंडिंग मिल सके कि new metro city Gujar Khan आने वाले दिनों में कहाँ स्टैंड करेगा। मिड ऑफ 2023 यानी कि आप फिफ्थ मंथ है 2023 का, आज की डेट में डेवलपमेंट का स्टेटस क्या है और by the end of 2023 यहाँ पे क्या स्टेटस होगा, कौन से ब्लॉक कितने डेवलप होंगे। प्लस मैं कोशिश करूँगा इसी वीडियो में आगे जाके जो ए साउथ ब्लॉक है जहाँ पे भी रिसेंटली डेवलपमेंट स्टार्ट हुई है, प्लस बी ब्लॉक जहाँ पे डेवलपमेंट भी हो रही है, उस हवाले से आप गाइड कर दूँ। इस वक्त स्क्रीन पर फुटेज देख रहे हैं ये basically new metro city Gujar Khan gate number two के सामने, जहाँ से जीटी रोड का कम्यूट आप कर सकते हैं टुवर्ड्स लाहौर और लेफ्ट साइड पे टुवर्ड्स रावलपिंडी इस्लामाबाद, वो आप रोड देख सकते हैं। और इस गेट से आगे new metro city Gujar Khan के जो दो गेट्स हैं दोनों का डिज़ाइन बिल्कुल सेम रखा गया है और दोनों गेट्स के साथ जो रोड है एंट्रेंस रोड वो 150 फीट वाइड है। 150 फीट वाइड होने के साथ साथ दोनों के साथ साथ 30 बाय 60 के कमर्शियल प्लॉट्स हैं, यानी दोनों गेट से जो एडजस्टेंट प्लॉट होंगे मेन रोड के ऊपर वो आठ मरला कमर्शियल होंगे। गेट नंबर टू की अच्छी बात यह है कि यहाँ पे जितने भी कमर्शियल हैं आठ मरला के वो सारे फ्रंट बैक ओपन हैं। यहाँ पे आठ मरला का साइज़ रिमेनिंग साइज़ जो आमतौर पे कमर्शियल के होते हैं उनसे थोड़ा डिफरेंट है। आमतौर पे जो आठ मरला का कमर्शियल प्लॉट होता है वो चालीस बाय पैंतालीस यानी forty feet front and forty five feet depth के साथ होता है। यहाँ पे जितने प्लॉट्स हैं वो थर्टी बाय सिक्सटी की डायमेंशन के साथ हैं, यानी thirty feet front sixty feet depth के साथ हैं, जैसे आमतौर पर आठ मरला का रेजिडेंशियल प्लॉट होता है। यहाँ पे जो आठ मरला का कमर्शियल प्लॉट है जो फ्रंट बैक ओपन होगा, जो इस रोड के साथ एडजस्टेंट है, डेफिनेटली उसकी वैल्यू फ्यूचर में जाके बहुत ज़्यादा अच्छी होगी और वो प्रोमिनेंट एक्सेस रखता है क्योंकि फ्रंट से भी ओपन है और बैक से भी ओपन है, तो दोनों साइड पर डेफिनेटली पार्किंग मिलेगी और पार्किंग की वजह से काफ़ी ज़्यादा एडवांटेज मिलता है उस कमर्शियल को। ऑन the contrary side जो गेट नंबर वन है, जो ज़ैद एवेन्यू पे कमर्शियल बन रहे हैं, जितने फॉर एग्जांपल ग्लोब पार्क के सामने कमर्शियल हैं या हेड ऑफिस की सराउंडिंग में जो कमर्शियल हैं, उन तमाम कमर्शियल को फ्रंट बैक ओपन नहीं रखा गया, यानी कि थर्टी फीट अगर फ्रंट है तो थर्टी फीट फ्रंट के साथ ही आपको वो कमर्शियल मिलेगा। उसके ज़्यादा आपको अगर लेट से ऐड करना है फ्रंट, फ्रंट बड़ा दिखाना चाहते हैं प्लाजे का, बड़ा बनाना चाहते हैं तो आपको डेफिनेटली पेयर प्लॉट बाय करना पड़ता है, यानी तीस बाय साठ के दो प्लॉट तो साठ बाय साठ का कमर्शियल प्लॉट बन जाता है। तो ये new metro city gujar khan के दोनों गेट्स में आपस में डिफरेंस आता है। मेनली जो आठ मरला कमर्शियल है उसको फोर्टी बाय फोर्टी फाइव फीट जब रखा जाता है तो फोर्टी फीट में अच्छा खासा जो कमर्शियल है वो उसकी रेलिवेंस बन जाती है। थर्टी बाय सिक्सटी के कमर्शियल प्लॉट में डेफिनेटली उस तरह से रेलिवेंस नहीं बन पाती जिस तरह से आपको देखते हैं चालीस बाय पैंतालीस के प्लॉट में। तो ये कमर्शियल के लिए आगाही ज़रूरी थी ताकि मेंबर जो आमतौर पर सवाल करते हैं कि दोनों गेट्स के साथ जो कमर्शियल में क्या डिफरेंस आएगा, फ्यूचर में जाके जो इस रोड के ऊपर कमर्शियल होंगे डेफिनेटली वो वाले जो कमर्शियल हैं वो बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल साबित होंगे उन मेंबर्स के लिए जिनके पास वो वाले कमर्शियल प्लॉट्स होंगे। चूँकि दोनों साइड पर कमर्शियल प्लॉट हैं, जीटी रोड से डायरेक्ट एक्सेस है, बैक साइड से फ्यूचर में जाके आपको मोटरवे की एक्सेस मिल जाएगी खारियाँ सियालकोट मोटरवे की, तो डेफिनेटली उसका advantage new metro city gujar khan को लॉन्ग टर्म में बहुत अच्छा मिलेगा। अब बात करते हैं जी आगे, अगर आप इस गेट से एंटर होते हैं और जो रोड जिस रोड पर जाके अटैच होता है अर्ली बर्ड ब्लॉक में, जैसे मैंने पहले एक्सप्लेन किया था ट्रफलगर स्क्वायर की चार साइड्स पे आपको ऑलरेडी एक तरफ हेड ऑफिस, एक तरफ मस्जिद रुखसाना, एक तरफ रूट्स कॉलेज और इसके साथ साथ आपको चौथी साइड पे कमर्शियल नज़र आते हैं। इस रोड पे अगर आप जाते हैं तो आपको राइट साइड पे जो है वो एनएमसी हॉस्पिटल, जो हॉस्पिटल के साइड रिजर्व्ड है और जिसकी एक्सकेवेशन भी हो चुकी है, ये आपको नज़र आता है। और डायरेक्टली जाके 120 फीट वाइड रोड, कैनाल रोड है जो जिसके साथ ये कनेक्ट करता है। New metro city Gujar Khan early bird block की खूबसूरती है कि यहाँ पे ऑलरेडी एक ड्रेनेज कैनाल मौजूद है। याद रही कि ये जो कैनाल आपको नज़र आती है यहाँ पे, ये उस तरह से कैनाल नहीं है जिस तरह सीवरेज कैनाल होती है। ये वाली जो कैनाल है बेसिकली ये रेन वाटर ड्रेनेज के लिए इस्तेमाल होगी, तो आपको डेफिनेटली साइड पर एक अच्छा लैंडस्केपिंग मिलेगी। और ये कैनाल इतनी वाइड नहीं है, यानी कि जो आपको एक नाला नज़र आता है इतना वाइड नाला नहीं है और ये बरसाती पानी का नाला है, तो डेफिनेटली जब वाइड नहीं है तो उसको जब लैंडस्केपिंग इसकी करेंगे तो बहुत अच्छी लैंडस्केपिंग की जा सकती है। राइट now जो स्क्रीन पे आप फुटेज देख रहे हैं ये रेलवे ट्रैक की है जो new metro city Gujar Khan early bird block A south और बी ब्लॉक आपस में डिवाइड करता है, ये वो रेलवे ट्रैक बनता है। अब इसके ऑपोजिट साइड पे जितनी आपको लैंड नज़र आ रही है, इनफैक्ट जितनी आप फुटेज स्क्रीन पे देख रहे हैं जो ब्राउनिंग हो चुकी है, ये सारी की सारी ए साउथ ब्लॉक और बी ब्लॉक की फुटेज है। ए साउथ ब्लॉक का मैप ऑलरेडी सोसाइटी लॉन्च कर चुकी है और इस ए साउथ ब्लॉक के मैप में आपको क्लियरली पता है कि ए साउथ ब्लॉक के साथ साथ जो बी ब्लॉक है उसका मैप भी दो दिन में लॉन्च होने वाला है। और जब बी ब्लॉक का मैप लॉन्च होगा तो डेफिनेटली फिर आपको एक complete master plan visible shape में आ जाएगा। तकरीबन अट्ठाईस से तीस हज़ार प्लॉट ए साउथ और बी ब्लॉक में होंगे और अर्ली बर्ड ब्लॉक है तकरीबन चार हज़ार प्लॉट कर लें, तकरीबन बत्तीस हज़ार प्लॉट का मैप जो है फिजिकली मेंबर्स के पास होगा। और जिन मेंबर्स ने भी new metro city gujar khan में इन्वेस्टमेंट की हुई है उनको डेफिनेटली इस चीज़ का आइडिया है कि जिस पेस से काम कर रहे हैं। अब अगला फेज़ जो आता है एनएमसी का डेवलपमेंट का, वो यही आता है कि आप एनएमसी में मजीद देखेंगे कि आने वाले दिनों में जितने रेजिडेंशियल प्लॉट्स हैं, जो अर्ली बर्ड ब्लॉक है उसमें प्रायोरिटी पे जो चीज़ रखी हुई है वो एनएमसी के विलाज हैं। अब एनएमसी में विलाज जो बन रहे हैं तकरीबन अराउंड इस वक्त पाँच मरला, सात मरला और जो आठ मरला के विलाज हैं, नंबर अगर टोटल काउंट किया जाए तो इस वक्त टोटल नंबर जाके कहीं स्टैंड करता है अराउंड 900 के आसपास विलाज हैं साइट पे जो कंस्ट्रक्ट हो रहे हैं। और उन विलास के मेंबर्स के लिए सोसाइटी ने एक अच्छी ऑप्शन ये भी दे रखी है कि आप उन विलास पे डेफिनेटली जब कंस्ट्रक्शन करेंगे और वहाँ पे आके रिहाइश पजीर सॉरी विलास जो परचेज़ करेंगे और जब आप रिहाइश पजीर होंगे उन विलास में, तो आपके लिए जो new metro city Gujar Khan के अंदर हॉस्पिटल की फैसिलिटी है, प्लस इसके साथ साथ जो आपकी एजुकेशन की फैसिलिटी है वहाँ पर आपको फिफ्टी परसेंट का डिस्काउंट भी मिलेगा लिविंग के पॉइंट ऑफ व्यू से। और दूसरी प्रोमिनेंट बात यह है जो ए साउथ ब्लॉक और बी साउथ ब्लॉक का जो सेंटर पॉइंट है, जो मिडवे है, वहाँ पे अभी recently new metro city Gujar Khan ने कुछ चीज़ें न्यू ऐड की हैं, जिसमें N M C marquee and event complex है, एक तरफ फोर स्टार होटल है और चौथी तरफ Pothohar arts and culture complex है। इस रीजन का ये सबसे बड़ा कह लें कि Pothohar arts and culture complex होगा। इससे पहले इस रीजन में इस तरह से आर्ट्स एंड कल्चर कॉम्प्लेक्स नहीं है। जो लैंड एक्वायर्ड है वो भी आप फिजिकली देख सकते हैं कितनी लैंड एक्वायर्ड है, जो लैंड एक्वायर्ड नहीं है जब आहिस्ता आहिस्ता मशीनरी वहाँ मूव करेगी, डेवलपमेंट होगी, तो डेफिनेटली मैं जिस तरह रूटीन में वीडियोज़ हर वीकली या टू वीक्स बाद बनाता हूँ तो आपको मैं साइट वाइज अपडेट करता रहूँगा कि वहाँ पर डेवलपमेंट का स्टेटस क्या है। ए साउथ ब्लॉक में रिसेंटली अभी सोसाइटी ने जो मैप लॉन्च किया था उसमें तकरीबन फोर्टीन थाउजेंड प्लस माइनस के आसपास प्लॉट्स थे, जिसमें टू पॉइंट सिक्स सिक्स मरला कमर्शियल, जिसमें फाइव मरला कमर्शियल और इसके साथ साथ यहाँ पे आठ मरला कमर्शियल। अगर साइजेस की बात की जाए तो टू पॉइंट सिक्स सिक्स मरला कमर्शियल बनता है बीस बाय तीस का प्लॉट, पाँच मरला कमर्शियल प्लॉट बनता है तीस बाय चालीस का plot, basically five point three three मरला है। और इसके अलावा जो आठ मरला कमर्शियल है वो थर्टी बाय सिक्सटी का प्लॉट है। इसके साथ साथ जो रेजिडेंशियल इन्वेंट्री थी उसमें पच्चीस बाय पैंतालीस का पाँच मरला, स्क्वायर यार्ड में बात करें तो एक सौ पच्चीस गज़, मरलों में बात करें तो पाँच मरला। इसके अलावा सात सात मरला का प्लॉट था तीस बाय पचपन का, स्क्वायर यार्ड में बात करें तकरीबन hundred seventy eight square yard, और अगर मरलों में बात करें तो सेवन पॉइंट टू मरला, और अगर सेवन पॉइंट वन मरला। और इसके साथ अगर बात करें आठ मरला प्लॉट की तो तीस बाय साठ का प्लॉट, प्लस इसके साथ स्क्वायर यार्ड में बात करें तो टू हंड्रेड स्क्वायर यार्ड का प्लॉट, फिर पैंतीस बाय पैंसठ ढाई सौ गज़ का प्लॉट, और उसके साथ साथ फिर आगे बारह मरला का प्लॉट था जिसमें पैंतालीस बाय सत्तर की डायमेंशन बनती थी, और एक कनाल के प्लॉट से जिसमें डायमेंशन जो बनती है वो बनती है आपकी पचास बाय नब्बे। राइट now जो स्क्रीन पर फुटेज देख रहे हैं, अगर आप गेट वन से आते हैं, गेट नंबर टू से आते हैं, दोनों साइड से एंटर होने के बाद अराउंड अगर आप सौ दो सौ मीटर के बाद अगर आप डायरेक्टली सामने जिस पे पहली विजिबिलिटी पड़ती है, एलिवेटेड पॉइंट जो बनता है, वहाँ पे आठ मरला और पाँच मरला और सात मरला के विलास कंस्ट्रक्ट हो रहे हैं। राइट now जो स्क्रीन पे डिमार्क हुआ है ये आठ मरला कमर्शियल प्लॉट की स्ट्रिप है जो मेन कैनाल रोड के साथ साथ ट्रैवल करता है, और उसके साथ जो बैक साइड पे वो कमर्शियल नज़र आ रहे हैं, जो प्लॉट्स नज़र आ रहे हैं, जो उस प्लॉट पर कंस्ट्रक्शन नहीं हुई, जहाँ पे मशीनरी पार्कड है, ये पैंतीस बाय पैंसठ के दस मरला के प्लॉट हैं। और उसकी बैक साइड पे जो विलास कंस्ट्रक्ट हो रहे हैं वो सात मरला के विलास हैं। यहाँ पे सात मरला विलास भी हैं, पाँच मरला विलास भी हैं और इसके साथ साथ आठ मरला के विलास भी हैं। तो new metro city Gujar Khan ने मेरे ख्याल में काफ़ी ज़्यादा अच्छे तरीके से प्रायोरिटी पे एक चीज़ रखी है कि हमें पहले एक साल के अंदर अंदर, यानी कि एक साल तकरीबन कंप्लीट हो जाएगा सितंबर में, एक साल के अंदर अंदर हमें साइट पे एटलीस्ट कुछ ना कुछ पब्लिक मूवमेंट यानी आम आदमी की जो मूवमेंट है साइट पे वो शुरू कर रही हैं। क्योंकि प्रोजेक्ट की सक्सेस के लिए सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ होती है कि साइट पे सबसे पहले लोगों को आबाद करना। अब वो किसी भी फॉर्म में हों, बेसिकली वहाँ पे वो एम्प्लॉय हों या इसके साथ साथ वो वहाँ पे किसी भी पोस्ट पे काम कर रहे हों, किसी भी हैसियत से वहाँ पे रह रहे हों, तो उनके लिए वो ज़ाहिर सी बात है साइट पर लिविंग की वजह से new metro city Gujar Khan या कोई भी उससे रेलिवेंट सोसाइटी होती है उस पर बहुत ज़्यादा पॉजिटिव इंपैक्ट आता है। बाकी अभी बात करते हैं डिटेल में, जो मैप की जो आपने फुटेज देखी है सारी, मैं मैप पे एक्सप्लेन करूँगा कि ये वाला एरिया कौन सा बनता है। अभी इस पॉइंट तक जहाँ पे विलास बन रहे हैं, स्टार्ट से लेकर गेट से लेकर स्टार्ट करूँगा और आगे जाके जहाँ पे विलास बन रहे हैं उसके साथ एक्सप्लेन करूँगा। और उसके साथ मैप के बाद मैं दोबारा आपको एक्चुअल साइट फुटेज में जो बाकी डेवलपमेंट की साइट है जिसमें आपका अर्ली बर्ड ब्लॉक में रिमेनिंग पार्ट आता है, जिसमें सात मरला विलास भी हैं, पाँच मरला विलास भी हैं, पैंतालीस बाई सत्तर के प्लॉट भी हैं और उसके अलावा पचास बाई नब्बे के प्लॉट्स भी हैं। या ओवरऑल जो भी डेवलपमेंट हो रही है, जो लैंडस्केपिंग के लिए काम हो रहा है, ग्लो पार्क में जो काम हो रहा है, हेड ऑफिस में जो काम हो रहा है, बाकी चीज़ें मैं आपको मैप पे बाकी एक्सप्लेन करता हूँ। New metro city Gujar Khan का जो कंप्लीट मैप है, जो मास्टर प्लान लॉन्च किया गया वो देख सकते हैं। जो इनिशियली सबसे फर्स्ट फेज़ में लॉन्च किया गया था, जो आज की वीडियो में हमने बेसिक पार्ट देखा है शुरू में, वो ये वाली साइड का गेट था। यानी आपका गेट नंबर वन आता है इस तरफ जीटी रोड पे और दूसरी तरफ आपका गेट नंबर टू आता है। गेट नंबर टू से जब आप एंटर होते हैं मेट्रो सिटी के प्रीमिसेस में तो राइट और लेफ्ट साइड पे अच्छी बात यह है कि यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ आठ मरला के कमर्शियल प्लॉट्स हैं जो कि फ्रंट बैक ओपन है। आठ मरला का साइज़ यहाँ पे तीस बाय साठ है, तो जो प्लॉट फ्रंट बैक ओपन होगा उसका एडवांटेज ये होगा दोनों साइड से ओपन प्लॉट होगा तो डेफिनेटली उसका मार्जिन जो उनके मेंबर्स होते हैं उनको बहुत अच्छा मिलता है कंस्ट्रक्शन पॉइंट ऑफ व्यू से, in terms of rental value कि फ्रंट साइड से भी आप शॉप्स को डेफिनेटली कर सकते हैं, रेंट आउट कर सकते हैं और बैक साइड से भी। तो इसके बाद यही रोड आगे जाकर लीड करता है, लेफ्ट साइड पे आके आपका आता है रूट्स कॉलेज और लेफ्ट राइट साइड पे आपका एनएमसी हॉस्पिटल आता है। अब ये जितनी साइड्स आपको बता रहा हूँ सारी साइड्स पे अपने वीडियो में भी देखा कि काम हो रहा है फिजिकली। यहाँ पे अर्ली बर्ड ब्लॉक तकरीबन पोजीशन में मुकम्मल हो चुका है और बाकी यहाँ पे रूट्स कॉलेज जो है उसके साथ साथ यहाँ पे इस तरह देखें तो एनएमसी हेड ऑफिस की जो बिल्डिंग है उस पर भी कंस्ट्रक्शन काफ़ी तेज़ी से मुकम्मल की जा रही है। और साथ साथ ट्रफलगर स्क्वायर, ट्रफलगर स्क्वायर के अपोजिट साइड पे आपका मस्जिद रुखसाना है जो यहाँ पे ग्रैंड जामा मॉस्क बनाई जा रही है अर्ली बर्ड ब्लॉक में। ये अर्ली बर्ड की ब्लॉक की जितनी प्रीमिसेस हैं ये रेलवे लाइन से लेफ्ट साइड पे हैं। इसके अपोजिट साइड पे आप जाते हैं, जो वीडियो में आगे आप एरिया विटनेस करेंगे उसमें आपका ये ए साउथ ब्लॉक आ जाता है। ए साउथ ब्लॉक के साथ साथ आगे आपका बी ब्लॉक आ जाता है। मैं किस दिन स्पेसिफिकली वीडियो जो सिर्फ ब्लॉक्स के प्लॉट हैं उनमें कौन कौन सी अम्यूनिटीज़ हैं उस हवाले से मैं किस दिन बाद में बना दूंगा। फॉर the time being अभी आज की वीडियो जो बेसिकली वो है अर्ली बर्ड ब्लॉक में गेट नंबर टू से लेके जो सात प्रॉपर्टीज़ आती हैं, जिन मेंबर्स के पास वहाँ की प्रॉपर्टीज़ हैं डेफिनेटली उनके लिए काफ़ी अपडेटेड फुटेज होगी कि उनका आइडिया मिल जाएगा साइट के डेवलपमेंट क्या है। और जिन मेंबर्स के ए साउथ ब्लॉक में प्लॉट हैं और उनको उसकी लैंड का आइडिया मिल जाएगा कि लैंड वहाँ पे कैसी है, लैंड टेरेन कैसी है। याद रहे कि ए साउथ ब्लॉक जो है वो नॉन डेवलप है, अर्ली बर्ड ब्लॉक डेवलप है और बी ब्लॉक भी फुली नॉन डेवलप है। इनका पोजीशन अभी तक सोसाइटी की तरफ से ऑफर नहीं किया गया, बट दिसंबर ट्वेंटी ट्वेंटी से पहले, ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री से पहले इन दोनों ब्लॉक्स का पोजीशन भी सोसाइटी की तरफ से काफ़ी हद तक ये चांसेस हैं कि मुकम्मल कर लिया जाएगा। ये काफ़ी बड़े ब्लॉक्स बनते हैं, अराउंड eighteen thousand to twenty thousand plot यहाँ पे होंगे इन दो ब्लॉक्स में।
तो अगर सोसाइटी छः माह में कंप्लीट करती है तो मेरे ख्याल में पाकिस्तान का सबसे फ्लैगशिप प्रोजेक्ट जो होगा इस लिहाज से new metro city Gujar Khan बन जाएगा। Again back to real time footage, इस वक्त हम स्क्रीन पे दोबारा मई 2023 की mid of third week of May की फुटेज देख सकते हैं। सेवनटीन मई की अपडेटेड फुटेज है और इसमें आपको आइडिया हो रहा होगा जो विला साइट पे बनाए जा रहे हैं। याद रहे कि 2030 से पहले new metro city Gujar Khan की मैनेजमेंट का ये प्लान है कि हमने साइट पे ऑलमोस्ट टेन थाउजेंड रेजिडेंट्स को मूव करना है और उन रेजिडेंट्स को मूव करने के अलावा यहाँ पे जितनी अम्यूनिटीज़ हैं जो उन रेजिडेंट्स को रिक्वायर्ड होंगी वो अम्यूनिटीज़ भी कंप्लीट करनी है। सबसे जो कोर अम्यूनिटी आती है वो आती है एजुकेशन एंड हेल्थ। ये दोनों चीज़ों पर सोसाइटी की तरफ से काफ़ी फोकस है। पहला चीज़ हेल्थ पे देखें तो हेल्थ के लिए new metro city Gujar Khan ने अपना एक हॉस्पिटल का जो प्लॉट है उस पर कंस्ट्रक्शन स्टार्ट कर दिया है। अभी वहाँ पे हॉस्पिटल कौन सा आएगा ये सोसाइटी ने अनाउंस नहीं किया, बट लेटर स्टेज पे जाहिर सी बात है किसी हॉस्पिटल के साथ एमओयू होगा तो तब तक वो हॉस्पिटल रेडी हो चुका होगा। तो उस हॉस्पिटल या जिस भी हॉस्पिटल के साथ एमओयू होता है, लेट सपोज उसका शिफा हॉस्पिटल से एमओयू होता है तो शिफा हॉस्पिटल की मैनेजमेंट को वहाँ पर शिफ्ट करने में दो से तीन महीने का टाइम लगेगा, इससे ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, क्योंकि जितना काम कंस्ट्रक्शन के टाइम में रिक्वायर्ड होता है उतना मूवमेंट में रिक्वायर्ड नहीं होता। डेफिनेटली ये advantage new metro city Gujar Khan के जो रेजिडेंट्स होंगे उनको नियर फ्यूचर में लाजमी मिलेगा। सेकंड इज़ के बच्चों की education, education point of view से new metro city Gujar Khan ने इसको प्रायोरिटी पे रखा था और सबसे पहले रूट्स के साथ उन्होंने रूट्स कॉलेज जो है रूट्स कॉलेज के साथ उन्होंने एमओयू साइन करके रूट्स की जो कैंपस है जो साइट पर कंस्ट्रक्ट हो रहा है early bird block में उस पर कंस्ट्रक्शन मुकम्मल करना शुरू कर दी थी। तो ये दो मेन अम्यूनिटीज़ जो मेंबर किसी भी रिक्वायरमेंट हो सकती हैं उनके लिए थी। तो मेंबर्स की तरफ से सोसाइटी ने इसको अकोमोडेट करने के लिए बेस्ट ऑफ the amenities, ये आपको नॉर्मल अम्यूनिटीज़ नहीं है, यानी कि शिफा हॉस्पिटल कह लें या कोई बड़ा हॉस्पिटल कह लें, उसके साथ साथ जो आपको रूट्स कॉलेज है पाकिस्तान का सबसे फ्लैगशिप कैंपस है। जैसे मैंने वीडियो में एक्सप्लेन किया था रेलवे लाइन के राइट साइड पर जितना एरिया आपको नजर आ रहा है, जो आपको रेलवे लाइन मूव होती है, ट्रेन भी गुजरते हुए नजर आ रही है, ये सारा early bird block के प्रीमिसेस में है। Early bird hundred fifty feet right side पे, early bird block hundred fifty feet left side पे रेलवे लाइन के साथ जो लैंड है ये गवर्नमेंट की है और गवर्नमेंट की लैंड जो हंड्रेड फिफ्टी फीट है रेलवे की लैंड है और उसके साथ तकरीबन तीन तीन सौ फुट जो लैंड है वो आपकी जो ज़िलाई इंतजामिया होती है उनकी लैंड होती है। तो सोसाइटी के पास रेलवे लाइन से साढ़े चार सौ फीट का डिस्टेंस जो है दोनों साइड में मौजूद है। तो रेलवे लाइन उस तरह से इंपैक्ट रेजिडेंट्स को नहीं करेगी जिस तरह से आमतौर पर रेलवे लाइन का रेलवे का शोर होता है उस तरह से इंपैक्ट यहाँ पे नहीं आएगा। अगेन वही early bird block में जो पाँच मरला, सात मरला, आठ मरला विलास बन रहे हैं और उसके साथ साथ आगे आगे आपको जो गेट जिससे मैंने स्टार्ट की थी वीडियो उसकी भी प्रीमिसेस नज़र आ रही होंगी। अब इन विलास की अच्छी बात यह कि सोसाइटी की तरफ से जो पाँच मरला विलास हैं या सात मरला विलास हैं या आठ मरला विलास हैं, इनका पोजेशन सोसाइटी ने कहा कि जो मेंबर्स यहाँ पे आके रहेंगे उन मेंबर्स के लिए हेल्थ और एजुकेशन की कम्युनिटीज़ जो होंगी वो फिफ्टी परसेंट वेवियर पे होंगी। यानी कि अगर आपके बच्चे रूट स्कूल में पढ़ते हैं तो फिफ्टी परसेंट जो एक्सपेंडिचर होगा रूट स्कूल जो कि जेवी भी होगा, चूँकि बिल्डिंग जो होगी वो न्यू मेट्रो सिटी की होगी, उसके साथ साथ बिल्डिंग में जो आप कह लें कि इंफ्रास्ट्रक्चर बनेगा सारा वो न्यू मेट्रो सिटी की अपनी इंतजामिया यानी बी एस एम डेवलपर्स का होगा।
तो जाहिर सी बात है कि वो मेंबर्स को 50 परसेंट डिस्काउंट अकोमोडेट करवाने में अहम किरदार अदा होगा इस बात में कि जिन मेंबर्स के यहाँ पे बच्चे स्कूल जाते होंगे डेफिनेटली उनको ये एडवांटेज मिलेगा कि रूट्स में वो फिफ्टी परसेंट फीस की वेवियर के साथ अगर आप new metro city early bird block के रेजिडेंट्स हैं तो आपको ये एडवांटेज पास ऑन होगा। ए साउथ ब्लॉक और बी ब्लॉक के बारे में सोसाइटी की अनाउंसमेंट ऐसी नहीं आई, बट अर्ली बर्ड ब्लॉक के बारे में ये क्लियर अनाउंसमेंट है कि जिन मेंबर्स के बच्चे यहाँ पे अर्ली बर्ड ब्लॉक में जो मेंबर्स रहते होंगे उनके बच्चे स्कूल जाएंगे तो फिफ्टी परसेंट वेवियर मिलेगा। जैसे मैंने वीडियो में स्टार्ट में बात की थी, बाद मैंने मैप पे एक्सप्लेन किया कि एक कैनाल है जो बेसिकली रूट्स स्कूल्स के सामने से गुजरती हुई आपका ट्रफलगर स्क्वायर क्रॉस करती है और उसके साथ आगे जाती हुई ज़ैद एवेन्यू को कनेक्ट करती है और जीटी रोड के नीचे से गुजरती है। उस कैनाल पे जो कंस्ट्रक्शन का काम है वो भी आप देख सकते हैं कि साइड पे जो प्रॉपर उसकी वॉल है, रिटेनिंग वॉल है, उस पर भी काम हो रहा है और इस वॉल को प्रॉपरली लैंडस्केप के तौर पर यूज़ किया जाएगा इंस्टेड ऑफ एक नाले के तौर पर यूज़ किया जाए। चूँकि ये बरसाती नाला है, ये आगे जाके दरिया सिंध में फॉल करता है, आगे यहाँ से निकलने के बाद आगे जीटी रोड के साथ साथ ट्रैवल करता है और दरिया सिंध में फॉल करता है। अब ये जो आपको नज़र आ रहा है एरिया सारा, इसको सोसाइटी ने within the time frame of six month सारा तैयार किया है। I think चार हज़ार प्लॉट सिक्स मंथ्स में तैयार करना अचीवमेंट है बहुत बड़ी। और इसके साथ साथ हमने बेसिक ग्राउंड वर्क से स्टार्ट किया। जो अर्ली बर्ड ब्लॉक था वहाँ पे ऐसे एरियाज भी थे जहाँ पे तीन तीन सौ फीट की फिलिंग हुई है, डिप्रेशन थी, और वहाँ पे सोसाइटी ने वो काम विद इन नो टाइम करके दिखाया है। जिस तरह new metro city Gujar Khan launching के बाद से आमतौर पर मेंबर्स के दरमियान या डीलर कम्युनिटी या रियल एस्टेट कम्युनिटी में जिस तरह से लोगों ने इसको अडॉप्ट किया था, इसी तरह मेंबर्स ने इसको अडॉप्ट किया और सोसाइटी ने रेसिप्रोकेट करते हुए उसी सोसाइटी ने इसी प्रोजेक्ट को उतनी स्पीड से डिलीवर किया है कि अर्ली बर्ड ब्लॉक के मेंबर्स जो हैं वो पोजीशन का अप्लाई करने के पोजीशन में हैं। पोजीशन का मतलब सिर्फ ये नहीं होता कि लैंड को ब्राउन किया और चंद सड़कें बना दी। पोजीशन का मतलब ये होता है कि सोसाइटी की तरफ से साइट पे जितनी अम्यूनिटीज़ हैं उसमें अंडरग्राउंड सीवरेज भी आती है, अंडरग्राउंड इलेक्ट्रिसिटी भी आती है, अंडरग्राउंड ऑप्टिकल फाइबर या जो आपकी टेलीफोन की लाइन्स होती हैं वो भी आती हैं, और इसके साथ साथ रोड नेटवर्क यानी कि रोड इंफ्रास्ट्रक्चर, हर स्ट्रीट का बनना, स्ट्रीट का कारपेटिंग होना, उस पर स्ट्रीट लाइट्स का इंस्टॉल होना और मेन बुलेवर्ड्स का बनना। दो मेन बुलेवर्ड्स हैं तकरीबन दो दो किलोमीटर की जो इस वक्त बन चुकी हैं। अब दो मेन बुलेवर्ड्स का बनना, उसके दरमियान हॉर्टिकल्चर प्लस दो मेन गेट्स का बनना, साइड पे मस्जिद की कंस्ट्रक्शन, साइड पे हेड ऑफिस की कंस्ट्रक्शन, साइड पे रूट्स कॉलेज की कंस्ट्रक्शन और साइड पे हॉस्पिटल भी कंस्ट्रक्शन और साइड पे अराउंड चार हज़ार प्लस माइनस प्लॉट्स हैं जो इस वक्त अर्ली बर्ड ब्लॉक में रेजिडेंशियल प्लॉट्स हैं। तकरीबन तीन सौ दस प्लॉट हैं यहाँ पे आठ मरला कमर्शियल के और इकतीस प्लॉट हैं यहाँ पे पाँच मरला कमर्शियल के, अराउंड को तेईस प्लॉट हैं यहाँ पे टू पॉइंट सिक्स सिक्स मरला कमर्शियल के, जिनका पोजीशन भी सोसाइटी की तरफ से ऑफर किया जा चुका है, यानी कि जो मेंबर चाहें अपने प्लॉट पे कंस्ट्रक्शन स्टार्ट कर सकते हैं। तो ये थी new metro city Gujar Khan की मई 2023 की रिसेंट अपडेट। आपको साइट की फुटेज से काफ़ी हद तक हेल्प होगी होगी। जिन मेंबर्स ने भी इन्वेस्टमेंट की है via any real estate consultant, तो आपको साइट की मोस्ट अपडेटेड फुटेज से आइडिया हो गया होगा कि new metro city Gujar Khan आज की डेट में कहाँ स्टैंड करता है।
अगर आप कमर्शियल प्लाजे की कंस्ट्रक्शन में इंटरेस्टेड हैं तो डेफिनेटली साइट पे ऑलरेडी कंस्ट्रक्शन हो रही है, जैसे आपको लेफ्ट साइड पे नज़र भी आ रहा है। और साथ साथ मेन रोड जो हैं उसके ऊपर सारे आठ मरला के कमर्शियल प्लॉट जो हैं वो रेडी फॉर पोजेशन अवेलेबल भी हैं। सोसाइटी से बाई कर सकते हैं, रीसेल में बाई कर सकते हैं। इसके साथ साथ हेड ऑफिस के सामने कमर्शियल प्लॉट्स अवेलेबल हैं, वहाँ पर आप कमर्शियल प्लॉट पर कंस्ट्रक्शन करके बहुत अच्छा एडवांटेज ले सकते हैं, क्योंकि हेड ऑफिस के सामने जो प्लॉट्स होते हैं कमर्शियल के, वहाँ पर मोस्टली ऑफिस बनते हैं, डीलर्स के ऑफिस बनते हैं, तो उसका आप लॉन्ग टर्म बहुत अच्छा रेंट रिसीव कर सकते हैं। तो new metro city gujar khan में तमाम चीज़ें इस वक्त जो कंप्लीट हैं। जब साइट पे हेड ऑफिस ऑपरेशनल होगा, यानी कि साइट के अंदर ऑपरेशनल होगा, तो जाहिर सी बात है जितनी मैनेजमेंट होगी, ट्रांसफर्स होंगी, जितनी चीज़ें होंगी वो साइट पे होंगी। अभी आमतौर पे जितनी चीज़ें कंट्रोल होती हैं वो लाहौर से कंट्रोल होती हैं गुजर खान की। तो जब ये चीज़ें साइट में मूव होंगी तो डेफिनेटली मेंबर्स को इसका सबसे ज़्यादा एडवांटेज मिलेगा, जो मेंबर्स साइट पर रहते होंगे। ख्वाह आपने प्लॉट खरीदना हो, बेचना हो, या कोई भी कम्युनिटीज़ जो मैंने आपको जिक्र किया पहले, वो तमाम कम्युनिटीज़ साइट पर अवेलेबल होंगी। तो इस वक्त जो आप फुटेज देख रहे हैं गेट नंबर टू के साथ बाहर जी टी रोड की, और जी टी रोड से आपको राइट साइड पर अगर आप जा रहे हैं, if you face it towards east तो आप जा रहे हैं Lahore, if your face is towards west तो आप जा रहे हैं रावलपिंडी इस्लामाबाद। यहाँ से पिंडी इस्लामाबाद का डिस्टेंस तकरीबन 25 मिनट से 20 मिनट का है। और फ्यूचर में जाके जब रिंग रोड सॉरी मोटरवे बनेगी, सियालकोट मोटरवे, सियालकोट रावलपिंडी मोटरवे, तो उसके बाद इस एरिया का डिस्टेंस कट होकर टेन टू फिफ्टीन मिनट्स कराया जाएगा, जो कि new metro city gujar khan के रेजिडेंट्स के लिए बहुत ही खास बात होगी। So viewers, this was it from today. अगर आपको new metro city gujar khan में बुकिंग के हवाले से कुछ मालूमात चाहिए तो एक नंबर पर राब्ता करें। इसके अलावा हमारी वेबसाइट विजिट करना मत भूलें, W W W dot Makaan solutions dot com. अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो please like, comment and share, और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। Rizwan Cheema को दीजिए इजाज़त, अगली वीडियो तक के लिए खुदा हाफिज़।